स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, Howzat ऐप को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहाँ लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका MORNING UPDATE में। मैं हूं शाजिया अब्बास, आपके सामने सारी खबरें लेकर। कल हमने आपको बताया था किस तरह से Virat Kohli ने डिसीजन लिया है टी ट्वेंटी कप्तानी छोड़ने का WorldCup के बाद। उसके बाद पूरे क्रिकेट जगत में हलचल मच गई और सब शौक में आ गए हैं, उसकी प्रतिक्रिया जाहिर करने लगे हैं और वो बताते हैं हमने किसने क्या कहा। फ्रेंड्स, फैमिली सब आकर Virat Kohli के इस डिसीजन को लेकर बात करने लगे। सबसे पहले बता देते हैं पूर्व Indian fast bowler IrfanPathan ने क्या कहा। IrfanPathan ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पे और ट्विटर पे message भी डाला और इंस्टाग्राम पे एक वीडियो भी डाला और कहा कि ये Kohli का जो डिसीजन था बहुत चौंकाने वाला था, लेकिन वो होप कर रहे हैं कि टीम जो है T20WorldCup में एक अच्छा प्रदर्शन करेगी और अपने कप्तान को एक परफेक्ट ट्रिब्यूट की तरफ से T20WorldCup जीत कर दिखाएगी। वहीं फॉर्मर चीफ सेलेक्टर MSKPrasad ने भी इस पर प्रतिक्रिया जाहिर की है और कहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज थे कि Virat Kohli ने ये डिसीजन T20WorldCup से पहले लिया है। बायो बबल की बात करते हुए MSKPrasad ने भी ये कहा कि शायद ये bio bubble to bio bubble जो लाइफ क्रिकेटर्स की जा रही है, इसका भी इम्पैक्ट Virat Kohli पे रहा होगा। वहीं पूर्व विकेट कीपर दीप दास गुप्ता ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है और कहा है कि ये वो रिलीव्ड हैं कि जो जितने दिनों से ये स्पेक्यूलेशंस चल रही थी कप्तानी को लेकर और मीडिया में बातें चल रही थी, उससे वो रिलीव्ड हैं, लेकिन as a die hard Indian fan वो बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं इस पूरे प्रोसेस को लेकर। वहीं पूर्व नेशनल सेलेक्टर SabaKarim ने भी Virat Kohli के इस फैसले पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। कहा है कि टीम जो T20WorldCup खेलने जा रही है उनके लिए ये होगा कि वो एक परफेक्ट फेयरवेल Virat Kohli को जीत के रूप में दें। और इस पर और बातचीत करते हुए SabaKarim ने यह भी कहा है कि उनसे जब पूछा गया कि क्या जो बाहर की बातें चल रही थी, क्या जो प्रेशर था, क्या उससे Virat Kohli पे किसी तरह का दबाव था, तो इस बात का खारिज इस बात को खारिज करते हुए SabaKarim ने कहा कि Virat Kohli ऐसे शख्सियत नहीं हैं जिनको बाहर की बातों से कुछ फ़र्क पड़ता है। और उन्होंने ये भी कहा कि शायद ये फैसला जो Virat Kohli ने लिया है बहुत सोच समझ कर अरसे तक इसके बारे में सोच समझ कर ही लिया है। वहीं Virat के चाइल्डहुड को राजकुमार शर्मा ने एएनआई से बात करते हुए भी उनकी इस डिसीजन के बारे में बात की। कहा कि जिस तरह से MSDhoni ने एक रोल प्ले किया था Virat की कप्तान बनने के बाद, उसी तरह से शायद Virat Kohli भी उस रोल में नज़र आएंगे जब एक नए कप्तान टीम का हिस्सा बनेंगे। और उसके बाद ये भी ये भी बात की राजकुमार शर्मा ने कि पहले से ज़्यादा फोकस और डिटरमाइंड रहेंगे अब Virat Kohli T twenty world cup को जीतने के लिए। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान MichaeVaughan ने भी Virat के इस डिसीजन को निस्वार्थ बताया है और कहा है कि ये एक अच्छा डिसीजन Virat ने लिया है और इससे आगे जाते हुए एक स्पेस मिलेगा Virat को और उनके बल्लेबाजी निखर कर आएगी। वहीं पूर्व इंडियन कप्तान SunilGavaskar ने स्पोर्ट्स तक से बात करते हुए भी कहा जिस तरह से ये पूरा डिसीजन आया है, उन्होंने KLRahul के बारे में कहा कि KLRahul एक अच्छे कप्तान के तौर पर उनको प्रिपेयर करना चाहिए, उनमें वो काबिलियत है कप्तान बनने की और इंडियन टीम और मैनेजमेंट को ये देखना चाहिए और किस तरह से आगे जाते हुए KLRahul को एज अ कप्तान के तौर पर उनको प्रिपेयर करवाना चाहिए। ये तो सारी प्रतिक्रिया थी क्रिकेट जगत से लेके कि किसने क्या कहा Virat की कप्तानी छोड़ने पर, लेकिन दोस्तों ने तो कहा और जितने पूर्व क्रिकेटर्स हैं उन्होंने कहा, लेकिन उनकी बहन Virat Kohli की बहन भावना Kohli ढींगरा ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। इंस्टाग्राम के एक पोस्ट पे भावना ने लिखा, मैं आपको बता देती हूँ क्या लिखा है उन्होंने। उन्होंने लिखा, खेल भावना का मतलब ये नहीं कि आप किसी खेल में सिर्फ अपना पैशन और हार्डवर्क लगाएं। उन्होंने कहा बल्कि ये भी है कि आप सही समय पर सही फैसला भी ले, तुम्हारा सोच की रिस्पेक्ट करती हूँ। तो उन्होंने ये बताया कि ये एक सही डिसीजन है Kohli का, राइट राइट डिसीजन है राइट टाइम पर। अब आप कुछ बात कर लेते हैं IPL को लेकर। कल दिल्ली कैपिटल्स ने ऑफिशियल कर दिया है कि जो IPL का सेकंड पार्ट UAE में खेला जाएगा उसके लिए उनके कप्तान ऋषभ पंत ही रहेंगे। पहले लेग में श्रेयस अय्यर को चोट लगने के कारण कप्तानी नहीं थी क्योंकि वो खेल नहीं रहे थे और ऋषभ पंत को कप्तानी की डोर भाग संभालने को लिए दी थी और इस सेकेंड लेग में भी पंत टीम के कप्तान के तौर पर नजर आएंगे। दिल्ली कैपिटल्स जो है टेबल टॉप पर बनी हुई है, अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद सेकेंड लेग में भी लोग लगा के बैठे हैं और ये भी उम्मीद है कि शायद श्रेयस अय्यर भी टीम का हिस्सा होंगे पंत के साथ। IPL से मैं आपको दूसरी और खबरें बता देती हूँ। Chris Gayle, Nicholas Pooran, Fabian Allen और एंडी फ्लावर जो कि पहुंच चुके हैं UAE और किंग्स, पंजाब किंग्स का हिस्सा हैं। क्रिस गेल, निकोलस पूरन और फैबियन एलन पूरे ये जो थे ये सीपीएल का हिस्सा थे और अब ये UAE पहुंच चुके हैं। पंजाब किंग्स ने अपने सोशल मीडिया के द्वारा ये न्यूज़ अपने फैंस तक पहुंचाई है। और एंडी फ्लावर के बारे में बता देते हैं, वो हेड कोच अनिल कुंबले के डेप्यूटी हेड कोच रहेंगे इस पूरे टूर्नामेंट में और पंजाब किंग्स किस तरह से खेलती है वो आने वाला वक्त बताएगा।
वहीं दूसरी ओर हम आपको बता देते हैं कि सीएसके के फैफ दुप्लेसी, इमरान ताहिर और ड्वेन ब्रावो भी UAE पहुँच चुके हैं और टीम का हिस्सा बन चुके हैं। क्योंकि वो सीपीएल से ट्रैवल कर रहे थे IPL Part2 के लिए, bio bubble to bio bubble transfer था, तो ये मैंडेटरी नहीं रहेगा कि वो क्वारंटीन पीरियड सर्व करें अब UAE पहुँच कर। सीएसके की काफ़ी ज़्यादा बातें चल रही थी कि क्या फैफ दुप्लेसी, जिनको सीपीएल में ग्रोइन इंजरी हुई थी, क्या वो पहला मैच जो खेला जाएगा सीएसके और मुंबई इंडियंस के बीच में सितंबर 19 तारीख को, क्या उसका हिस्सा रहेंगे या नहीं रहेंगे, उसके अटकलों को भी शायद अब पूर्ण विराम लग चुका है, क्योंकि कहा जा रहा है फैफ दुप्लेसी ने मैनेजमेंट को ये बता दिया है कि वो पहले मैच के लिए अवेलेबल होंगे। तो दोस्तों IPL तो स्टार्ट होने वाला है सितंबर 19 तारीख से और मुंबई इंडियंस और सीएसके के बीच में पहला मैच खेला जाएगा, लेकिन आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं अगर आपने Howzat पे अपनी टीम नहीं बनाई है, Howzat को आपने डाउनलोड नहीं किया है। अभी हम आपको बता दें ये सुपर सेल स्टार्ट हो जाएगा 19 तारीख से IPL के दौरान। और आपको क्या करना है, आपको Howzat ऐप को डाउन करना है, डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे क्लिक करना है, होम पेज पे आप जाएंगे, वहाँ पे जाकर आपको Howzat पे अपनी टीम बनानी है और मौका पाना है खूब सारे ढेर सारे प्राइज़ जीतने का। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहें, MORNING UPDATES आपको मिलती रहें, तो आपको क्या करना है, आपको नोटिफिकेशन की घंटी बजानी है।
स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, Howzat ऐप को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।